हेलो दस्तों, अगर आपने OLA electric scooter को बुक किया है, या फिर आप OLA electric scooter को पर्चेस करने वाले हैं, तो आपके लिए वीडियो काफी important है, क्यूँकि OLA electric scooter के तरफ से कुछ new update निकल के सामने आ रहे हैं, इस update में आपको तिन नए update देखने को मिलने वाला है, तो इस वीडियो को हम इस update को हम क्योंक से जान लेते हैं तो सबसे पहले मैं बता दूँ Ola Electric Scooter ने एक new color को launch किया है अपनी S1 और S1 Pro में जिसको company Geroa Color से बता रही है जिसमें आपको orange color देखने को मिल जाता है second update के बारे में बात करें तो Ola Electric Scooter का purchase window start होने वाला है 17 और 18 March को जो कि होली के दिन आपको इसका purchase window start हो जाएगा जो कि अगर आपको ये purchase करना है तो आपको Ola की app से आप इसको purchase कर सकते हैं 17 और 18 March को फ़र अपडेट के बारे में बात करें तो जो कि है color का तो जिए ओ ये company नया color launch किये गेर हुआ अगर आप इसको purchase करना चाहते हैं तो ये 17 और 18 March को ही आप purchase कर सकते हैं उसके बाद ये अब लेवल नहीं होगा और उससे पहले भी ये अब लेवल नहीं होगा तो अगर आप इसको purchase करना चाहते हैं तो जिनोंने reserve किया है पहले से 20,000 रुपे का advance payment किया है उनको 17 March को आप इसको purchase कर सकते हैं जो लोग भी advance payment किये हुए बाकि अगर जिनोंने 500 रुपे दे के जो booking किया हुआ है उनको 18 March को ये purchase करने का option मिल जाएगा जो limited store color है गेरवा orange color का तो ये कुछ date wise company इसको बता रहे हैं बाकि के भी जो 10 colors उसको भी आप purchase कर सकते हैं बाकि अगर बात करें इन future में गेरवा कर आप ले सकते हैं या नहीं तो अभी तो फिलाल इस पर company बता रही है कि ये सिफ 17 और 18 March को ही आप इसको purchase कर सकते हैं बाकि उसके बाद वाले दिन आप इसको नहीं खरीद सकते हैं क्योंकि ये इस टोक में फिर नहीं रहेगी तो ये अपडेट था ओला इलेक्टिक स्कूटर के तरब से जो की purchase window स्टार्ट हो रहा है 17 और 18 को और इसको आप ले सकते हैं 17 और 18 को और कौन लोग ले सकते हैं इस अपड़ क्ले राद विध बाइक